दोस्तो आखिर केवट पिछले जनम में कौन थे चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं इससे पहले अगर आप हमारे यूटूब चैनल तिलक भक्ति दर्शन पर नए है तिस चैनल को जड़ू सब्सक्राइब कर दे ताथा आपको यह वीडियो पसंद आता है तिस वीडियो को लाइक और सेयर करना नहीं भूलिएगा चलिए इस वीडियो को सुरुआत करते हैं दोस्तो केवट बलमीकी रमाइण के परमुक पात्रों में से एक है जिन्होंने प्रभुसी राम, माता सीता और लचमन को सरीव नदी को पार करवाये थे दोस्तो बलमीकी रमाइण में भी केवट के बारे में विस्तार से वर्णन किया गया है कहते हैं कि स्रिष्टी के आरम में केवट का जन्म हुआ था तब धर्ती जल मगन थी वह एक कचुए के रूप में जन्मे थे और उसी रूप में भगवान विष्णू के भग्त थे तब उस समय कचुए ने मोक्च पाने की हारदिक इक्चा के साथ भगवान विष्णू के अंगुठे के असपर्ष करने की कोशिस की लेकिन इस कोशिस में वह सफल रहा इस घाटना के बाद केवट ने अपने पूर्वे जन्म यानी कचुए के रूप में कई वर्सों तक तप किया और भगवान ने उसके तप को देखते हुए केवट को मानों के रूप में जन्म दिये तब केवट के रूप में जन्मा जिन्होंने प्रभुसी राम, माता सीता और लचमल को सरी नदी पार करवाएं दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आये होंगे इसी परकार से दुसरे वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए धन्य बाद